नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको अर्वी छीलने की ऐशी ट्रिक बताऊंगी जिससे हाथ में खुजली भी नहीं लगीगी और एक किलो अर्वी आप एक साथ तीन चार मिनट में ही छील लेंगी सबसे पहले यहां ही मैंने 250 ग्राम अर्वी ली हैं अभी सबजी बनाने के लिए मुझे सिर्फ 250 ग्राम अर्वी की आवश्यक्ता है अब कोई भी एक कोटन का कपड़ा ले ले और उसे अच्छी तरह से किचिन काउंटर पर फैला ले और जितनी भी आपको अर्वी बनानी है वह अर्वी कोटन के कपड़े पर रख कर इस तरह से कपड़े को इस तरह से करणा है बिलकुल हम हलके हाथ से थपकी से कपड़े दूलते हैं उसी तरह से करेंगे अभी 20-25 सेकेंड ही हुई हैん एक बार आपको बीच में ढूझाण देख्या देती हुं देखिए अर्वी का छिल जाएंगी, एक तरफ से ही कपड़े को हमें किसीन काउंटर पर नहीं मानना है, गुमा गुमा कर मारना है, एक डेड़ मिनट बाद हम देख रहे हैं, देखे, हमारी अर्वी बढ़िया से साफ हो चुकी है, और देखे, इनका छिलका आप भी देखे, आप कितना पतला छि साफ कर देगे, ज्यादे इसमें छिलका बचता ही नहीं, थोड़ा घोती कहीं, जो हाड वाला पार्ट है, वो रह जाता है, फ्रेंड्स, आपको जितनी भी अर्वी बनानी है, तो उतनी अर्वी आप ले ले और एक बार में ही आपकी सारी अर्वी आराम से छिल जाएंगी, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई है, तो अपने कोमेंट करके मिझे जरूर बताएं, मुझे आपके कोमेंट का बहुत इंतिजार रहता है, आपने अभी तक मोर टेश्टी फूड को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें पि इस वीडियो को आप अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें, जिससे उन्हें भी अर्वी छीलने में बहुत हैल्प मिलेगी, और आपको थैंक्यू कहना हो कभी नहीं भूलेंगी, अर्वी के उपर जो थोड़ा चिलका चिपका दिखाई दे रहा है, जब हम इसे चटकारे दार सबजी बना सकती है, थैंक्स पर वोचिंग माई वीडियो